लेकिन जो लोग नए हैं उन्हें शायद नहीं पता होगा तो ये वीडियो आपके लिए बहुत की जाधा इंपोर्टेंट है और मैं आशा करता हूँ कि आप मेरी वाली गलती नहीं करेंगे ताकि आप आउट ना हो और आपको मेरी तरह वेट ना करना पड़े अगर शायद म मैं नहीं गलती ना की होते हैं तो मैं भी आज आराम से बैटकर इन्रॉल्मेंट का वेट कर रहा होता और मैं इस तरह परिशान ना होता लेकिन देखो यार अभी हालत यह ना कि मेरी पी एफटी अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाई क्योंकि वज़ाई है कि थोड़ी से मेरी क्योंकि मैंने फिज्कल को बहुत ही हलक़े में ले लिया था देखो यार सिचुएशन बे कुछ वैसे थी कि मैं पीफटी पर ज़्जाधा फोकस नहीं कर पा रहा था अब मैस देखो क्या हून के मतलब क्या वगया था शक्या होता लेकिन देखो बातों को छोड़े यार ज करने की गलती की तो मुझे देखो यार मैं ऐसा बंद हो ना कि मैंने पिछले दो-तीन साल से कोई भी मतलब मैं गेम नहीं खिलता और फिजिकल एक्टिविटी मैं बिल्कुल भी नहीं करता तो मुझे लगा यार कि रनिंग करना या पुश अप करना कौन सी बड़ी बात है ठी दिन में आ जाएगा और इसलिए मैं बिल्कुल से भी रनिंग या पुश अप पर ध्यान नहीं दे पा रहा था और दे भी नहीं रहा था और कुछ उस प्रकार से उस वक्त हालात भी थे कि मैं ज्यादा ध्यान दे भी नहीं पा रहा था लेकिन मैं ध्यान देता तो मैं ध्य तो उस वक्त मेरा push-up complete नहीं था आपको पता है कि लास्ट टेम कदम ताल वो था running नहीं हुई थी और इसे लिए push-up में थोड़ा ज्यादा बंदो को छाट रहे थे मेरा phase 2 19 जन्वारी को था और क्या हुआ था ना कि शुरू में थोड़ा सा आसान ले रहते लेकिन देरे देर जैसे डेट आगे बढ़ रहे थे और वो मतलब PFT को थोड़ा hard करते जा रहे थे ठीक है अब फिलाल देखो आटेनियस से beat up तो देखो यार easy होता है अगर देखो सच बताऊं तो और वहाँ पर easy ही था देखो अगर मैं अपना सच बताऊं तो जो देखो सच्चाई थी लेकिन देखो सच्चाई भाई यही थी कि पहली पार मैंने नव पुशब मार लिया थे बिल्कूल अच्छे से और दसों मुझे out किया गया और उसने out क्योंकि क्योंकि मैं यार ना उटने में थोड़ा struggle type कर रहा था आपको पता है ना कि यससे आप जब ठक जाते हो आपके सिर्फ 8 ही कर पाया आप देखो अब आप बोलोगे पहली बार ने नो दूसरी बार 8 यह क्या नाटक लेकिन देखो भाई सचाई यही थी मैंने देखो सेम ही में साथ हुआ था पहली बार मैं नौ कर लिया था और दूसरी बार आठ पहली बार मुझे दसों में उठाय गया और दूसरी बार मुझे उतने नवे में जो मतलबाँ सर थे उन्होंने उठा दिया था, तो देखो overall मैं आपको ही कहाना चाहरा हूँ कि आप पहली बात भाई PFT को हलके में मत लेना, ठीक है, दूसरी बात का करना अपना, आप भाई देखो डरना मत, ठीक है, अगर आप डर जाओगे, अगर आप मने बैठ जाया कि PFTR मुझे से नहीं हो पाएगा, ये चाज़े मतलब difficult हैं, ऐसा है वैसा तो देखो आप बिल्कुल नहीं कर पाओगे, ठीक है, आपको सब कुछ लेना कि यहां सब कुछ बहुत ही easy होगा, और मैं सब कुछ बहुत ही आराम से कर लूँगा, लेकिन ध्यान रखना है कि आपको अपना best देना है, और आपको running को या push up को हलके में नहीं लेना है, आपको सब कुछ अपना जो physical है, आपको यह इस तयार करके जाना है, देखो लड़के गलती का करते हैं, उन्हें लगता है कि GD सब से में, देखो भाई GD बहुत ही important है, और GD एक अच्छा task भी है, और देखो मैंने भी last time मतलब सोचा कि या, जीडी बहुत ही important है, और अगर GD हो जाएका सब कुछ हो जाएगा, और इसी चक्कर में या, देखो मैं face 2 मतलब physical पर उतना ध्यान नहीं दे पाया, और मैंने देखो आ, GD की बहुत ही सदा practice की थी, even मैंने एक WhatsApp गूर्प बनाया था, और उस गूर्प में 8 से 9 बंदे के साथ हम लोग प्रैक्टिस कर रहे थे, मतलब daily वीडियो कॉल के थूरू, और उसमें से कम 8-9 में से, उनमें से 7 बंदे select हो गए, GD में मतलब select हो गए, और दो बंदे आउट हुए, दोनों बंदों फिजिकल में आउट हुए, एक बंदा मैं था, एक बंदा और था, दोनों लोग सिर्फ फिजिकल में आउट हुए थे, तो GD की हमने बहुत ही अच्छी preparation की थी, GD की हमने बहुत ही अच्छी practice की थी, और मुझे इतना मैं यहां ने UE, अट होगी था, यहां वि-जान देना की आपको पहले PFT租ा करना है, आपका भी पहला काम है कि आप पहला PFT कुलियर करो, पिर आप SRT कंण करो, फिर आप GD फोकस करो, यह नहीं क्याता कि आप GD फोकस मत करो, आप GD फोकस करो, लेकिन देखो PFT का टाइम आ आता है, दिन आपका SRT आता है, उसके बाद आपका GD आता है, ठीक है, तो आपको तीनों तयार करना है, आपको किसी को भी हलके में नहीं लेना है, अगर बात करें भाई SRT गिना, तो हर साल SRT में दो-तीन बंदे आउट हो जाते हैं, मतलब हर दिन, मतलब कभी-कभी एक बंद लेकिन अभी मत जाना अभी आपका फेस्टू का डेट नहीं आया जब आपका फेस्टू का डेट आ जाएगा तब जाके आप सॉल्व करना ठीक है आपकी मर्जी बाकी देखो भाई पहले आप PFT अच्छे स्तियार कर लो बिल्कुल आप ट्राई करना कि अगर आपको वहां प अधरा पुशब रेडी करके जाओ, होल्ड करके पुशब को मारना ठीक है देखो ट्राई करना कि आप पुशब को कम से कम 3 सिकंड होल्ड करके कर लिया करो ठीक है जब पुशब मतलब हो रहा था हमनों का तो उन्होंने 2 गृट में डिवाइड कर दिया था तो देखो यार पहले गृप का मुझे नहीं बता लेकि मेरा सेकंड गृप में था उसमें देखो यार थोड़ा बहुत होल्ड करवा रहे थे तो यार देखो आप होल्ड करके प्रैक्टिस कर लेना जो लोग कहते हैं होल्ड नहीं करवाते हैं और आपको होल्ड करके प्रैक्टिस कर लेनी ठीक है आपको देखो यार किसी भी चीज में धील नहीं देना है और एक बात ये भी कि आप देखो आप टाइम से पहुँच जाना उस दिन एक बंदा ऐसा भी था जो टाइम से नहीं पहुच पहुच पया था आप पहुच तो एक दिन पहली पहुच जाओ एक बहुच जाना और आप आप अराम से निश्चन कले ना कि मैं टाइम से एसी पर पहुँच जाऊँगा क्योंकि भाई देखो अगर आप टाइम से नहीं पहुचोगे तब भी देखो आपका चांस चला जाएगा अप सोच यहाँ मैंने सिर्फ एक push-up मैं नहीं कर पाया उसकी वच Trump देखो मुझे दुबारा सबकुछ करना पड़ा दुबारा मुझे face-on के preparation करनी पड़ी दुबारा देखो मुझे जी डी के practice करनी पड़ी दुबारा देखो मुझे प Defense की तैयारी देखो दुबारा करनी प सब काल के तुरू तो यार देखू आप जीटी बहुत ही आराम से क्वालिफाई कर लोगे बस शर्ट इतनी कि आप डेली बोलने की प्रैक्टिस करते रहो ठीक है आप डेली इंगलिश में बोलने की प्रैक्टिस करते रहो बाकी भाई सब कुछ अच्छा हो गया आपको इटे